वस्तो शास्त्र के अनुसार किसी भी घर में वस्तु दोश होने से सुख शान्तेवं पारिवारिक उन्नती में बाधा पैदा होती है वास्तु दोश की कारण पनपने वाली नकरात्म कुर्जा से व्यक्ति के भाग्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है साथ ही घर के लोगों को कई प्रकार की परिशानियों का सामना करना पड़ता है वास्तो शास्तर के मुताबिक घर के दोश दूर करने के लिए कपूर को महत्यपोर एवं कारगरवाना जाता है कपूर के कुछ ऐसे उपाए हैं जो वास्तुदूश को दूर करने में मदद करते हैं यदि घर में वास्तुदूश है तो सभी कमरों के कोने में कपूर की टिकिया रख दे जब वह टिकिया गल कर खत्म हो जाए तो उसी इस्थान पर दूसरी टिकिया रख दे इसे घर में रहने वाले लोगों पर वास्तुदूश का प्रभाव नहीं पड़ेगा घर में रोज सुबह शाम कपूर को देशी घी में डूगो कर जलाएं और चारो तरफ घुमाएं इस घर में सकारात्म कुर्जा का संचार होता है साथ ही घर में सुख शांती बनी रहती है रात में रसुई का कार्य खत्म होने के बाद साफ सुत्रिय कटोरी में लॉंग और कपूर जलाना लाभकारी माना जाता है इससे घर परिवार में बरकत होने के साथ ही भंडार भी सदय वो भरे रहेंगे कई बार कड़ी मेहनत करने के बाद भी सफलता नहीं मिलती या कार्य होते होते रुक जाते हैं ऐसे में वास्तु के अनुसार कटोरी में नेमित रूप से लॉंग और कपूर जला कर पूरे घर में घुमाए इससे बाधाएं दूर होंगी और कार्य बनने लगेंगे बतादे किस नान करने के पानी में कपूर के तेल के कुछ बूंध डालने से शरीर में चुस्ती और स्फूरती आती है वास्तु के अनुसार ऐसा करने से भाग्य भी चमकता है घर में सकरात्म कुर्ज के लिए प्रति दिन सुबह या शान के वक्त कपूर को जला कर हर एक कुर्णे में पैलना चाहिए इसे सकरात्म कुर्जा का संचार होता है घर के अगनी कोण यानी दक्षिट पूर्व दिशा में रोज शान को कपूर जलाने से धनकी प्रद्धी होने के साथ आर्थिक सम्रद्धी बनी रहती है। बतादे कि वास्तु शास्त्र के मताबिक घर के दोश दूर करने के लिए कपूर को महत्यपूर्ण एवं कारगर माना जाता है। कपूर के कुछ हैसे उपाएं हैं जो वास्तु दोश को दूर करने में मदद करते हैं। बतादे कि हमें पूरी जानकारी वेबसाइट्स और अन्य जगों से प्राप्त ही है। जानकारी आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कर जरू बताएं। नेक्स्ट राइनी स्प्रिच्वल से शृतिक रेपोर्ट